आज नवरात्री है और नवरात्री का पहला दिन है आज के दिन आपको क्या करना चाहिए कुछ चर्चा हम आपके लिए करते हैं जैसे आज नवरात्री है तो आप सभी को आज घर में दीपक जलाकर पूजा करनी चाहिए और नवरात्री का अर्च कई लोग कहते हैं आप लोग समझते नहीं हैं सनातन धर्म की गूरता को लोग जानते नहीं हैं आज नवरात्री में केवल माता जी की पूजा नहीं होती इन नवरात्रियों में आप जिन की पूजा करेंगे उनकी पूजा सिद्ध हो जाएगी ये नवरात्रियों की महिमा है ये नवरात्री में जो नौ दिन होते हैं ये इश्वर की तरफ इश्वर के समय प्रथवी के बिल्कुल करीब होते हैं भागतों की पकार सुनने के लिए उसी तरह भगवान साल में दो बार प्रथवी के समी पाते हैं देखने के लिए इन अवरात्रियों में विश्σिस दूप से कॉन? मा मा अपने बच्चों को देखने आती है कि मेरे बच्चे कैसे हैं हम सभी कौन है बच्चे हैं किनके बच्चे हैं मा कौन है वो हमारी मा कौन मा कौन मा कोई कहे अंबे मा कोई कहे दुरगा मा कोई कहे लक्षमी मा कोई कहे भद्रकाली मा कोई कहे काली मा, कोई कहे चंडी मा, तो ये बताओ, देविया नौ नहीं होती मिरी मा, और ना दस होती, फिर तो बावन शक्ति पीठे हैं तो नौ ये गिन लो फिर बावन वो भी गिनो कामाख्या माता लग है ज्वाला माता लग है केला माता लग है शारदा लग है नौ रात्री में नौ में सारदा थोड़ी आती है नौ में कामाख्या माता थोड़ी आती है तो फिर बावन वो गिन लो और नौये गिन लो तो फिर ये सब कोई गणना नहीं है जैसे किसी एक वस्तू के पर्याय अलग होते हैं पर्याय वाच्छी है ये आकास को हम गगन भी कहते हैं आकास भी कहते हैं अंबर भी कहते हैं बहुत सारी पर्यावाची मिल जाएंगे आपको उसी प्रकार जैसे पुष्प के अनेक पर्यावाची हो सकते हैं और होते हैं सूर्य के अलग पर्यावाची होते हैं सूर्य है भासकर है आदित्य है है ना भौम आये ना भौम है जैसे सूर्यभागवान के बारह नाम है जैसे पुश्प के अनेक नाम है उसी परकार से देवी एक है माता भगवती लक्षमी उन लक्षमी को कोई दुरगा कहता है कोई भद्रकाली कहता प्रथमम शैल पुत्री चा आज शैल पुत्री की पूजा होती सैल पुत्री मतलब माता पारवती सैल मतलब पत्थर की बेटी अर्थात हिमालय की बेटी प्रथमम शैल पुत्री चा दुतियम ब्रह्मचारनी कल ब्रह्मचारणी मय्या की पूजा होगी ये ब्रह्मचारणी मय्या कौन है कल दूसरे नंबर पर जो ब्रह्मचारणी मय्या है वो मय्या है वैश्नवी मय्या जो ब्रह्मचारी रूप में आज भी ब्रह्मचारी है न मैता जी विवाह नहीं हुगा उनका प्रतमम वैश्णव माताजी ब्रह्मचारी रूप में है तो पहली पूजा पारवती मा से स्टार्ट होती है और दूसरी पूजा तो दिखो चाहे आप शैल पुत्री कहो या ब्रह्मचारनी कहो तत्व एक ही है वो एक ही तत्व है लक्षमी तत्व भाई ये बताओ आपकी बेटी को क्या कहते हैं आप अच्छा आप अपनी बेटी को लक्षमी कहते हैं तो आप लोग अपनी बेटी को क्या कहते हैं आप भी अपनी बेटी को लक्षमी मतलब इस धरती में चाहे बेटी हो अरे हमारे भारत में बहुओं को भी लक्षमी कहा जाता है जब घर में बहु आती है तो हमारे यहां कहते है लक्षमी के पाऊँ पढ़ते ही घर में सम्मंगल हुआ है क्यों? हमारे यहां बेटी को क्या कहते है और बहु को क्या कहते है और मा क्या होती है बोलो मा क्या है मा भी लक्षमी है सही है कुल मिला के हम लोग अभी नवरात्री में कन्या जिमाते हैं ना कन्या भोजन करते हैं तो क्या सोच के करते हो कि हमारे घर मता लक्षमी आई दुरगा मान लो लक्षमी कहो शारदा कहो भद्रकाली कहो पार्षवे नक्षत्राणी कहने कातात पर यह है वेदों में एक ही तत्व की उपासना है श्री तत्व मतलब लक्षमी तत्व वही लक्षमी तत्व दुरगा के नाम से जानी जाती है मैहर में उन्हें ही सार्दा कहते हैं एक ही परमतत्व है और वह है लक्षमी तत्व वही लक्षमी आज प्रथमम्शैल पुत्रीचा आज वही लक्षमी क्या बनके पुझेंगी आज वही लक्षमी माता पारवती बनकर के पुझेंगी जगत जन्नी कहलाएंगी आज उनके हम पारवति स्वरूप का पूजन करेंगे तो आज लोगों को घर में दीपक जला कर आज मा भगवती का ध्यान लक्षमी जी का ध्यान करना चाहिए हे मा हमारे घर में ये आपका ही घर है आप हमारे मन मंदर में आकर बैठ जाएए हमारी बुद्धी को निर्मल कीजिए हम सदा आपकी सेवा करते रहे हम सदा आपकी आराधना करते रहे और हमारे घर में ये खुशियों का दिया सदा जलता रहे ये ज्यान का ये भगती का दीपक सदा प्रजुलित होता रहे आज के दिन आपको राम रख्षास्तोत्र नारायन कवच का पाठ करना चाहिए जो भी पाठ करेंगे कुछ ना आवे तो श्रीमन नारायन श्रीमन आप आज श्रीमन नारायन का जाप करें तो वह नारायन का जाप भी सिद्ध होगा आप यदि ओम नमह सिवाय का भी जाप करें तो आज जो भी जपेंगे वो शिद्ध होगा आप ओम नमह सिवाय जपें या गंगन पताई जपें या दुरुगा माता जी का मंत्र जपें या फिर आप श्री मन नाराण जपें जो भी आज जपेंगे आज मतलब नौ दिन तक निरंतर वो आपका सिद्ध इसलिए ये नौ दिन विसेश पूजा पाट के लिए निकाले जाते हैं साल भर आप फुर्सत नहीं पाते समय मिलता नहीं है नौ दिन का समय निकालो और पूर्ण रूप से भगवान के होकर भगवान की सरण में रहो ये नवरात्री है नवरात्री में जिन कन्याओं को बुला बुला कर पाउं धोकर माहौर लगा कर जिनकी पूजा करते हो जिने दक्षिना देकर विदा करते हो खीर पूरी खवाते हो उन कन्याओं को केवल एक दिन के लिए देवी ना मानो सदा सदा के लिए नारियों को देवी मान के उनकी स जिवा उनका संमान करो, नारी का संमान सदा, लक्षमी मान के, आप आज नवरात्री में एक लड़की का आप संमान करते हैं, देवी मान कर, और नवरात्री जाने के बाद उसी नारी का आप अपमान करते हैं, तो ये तो कोई बात होई नहीं, नारीयों का सदा संमान बना रहे देखो हमारे सनातन धरम में नारियों का कितना बड़ा आदर है, कितना बड़ा सम्मान है, दुनिया के किसी धर्म में, मजहब में नारियों का इतना बड़ा सम्मान नहीं है, हमारे यहां भागवान मानकर नारियों के पूजा जाता है, देवी मानकर पूजा जाता है